कक्षा चार योगात्मक आकलन सेकंड। दोस्तों, कक्षा चार के लिए गणित का जो आपका पेपर होने वाला है वो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो कक्षा चार में जो भी पढ़ते हैं आप सभी, आप उनको भी ये वीडियो ज़रूर सेंड कर दें, ताकि गणित के जो इम्पोर्टेंट पेपर के पर्सन हैं वो इस वीडियो में हम करने वाले हैं, उनका आंसर वो भी देख सके और पेपर में अच्छे नंबर ला सके। यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे आपको अपना नाम है वो लिखना होगा, साथ ही साथ अपना रोल नंबर लिखना होगा, प्राप्त ग्रेड है वो यहाँ पे शिक्षक के द्वारा लिखी जाएगी, यहाँ पे आपको दिनांक लिखना होगा। तो चलिए अपन स्टार्ट करते हैं जो आपका एस ए टू है, ठीक है, उसके रिगार्डिंग आपका जो पेपर है वो। साथ ही साथ आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों को ज़रूर सेंड कर देना। इसके अलावा आप हमें डायरेक्ट कोई भी आपका मैसेज है कोई भी पेपर के रिगार्डिंग तो आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं या टेलीग्राम कर सकते हैं। इनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से आप डायरेक्ट हमें फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए सबसे पहला जो क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है, तो चार ऑप्शन वाले क्वेश्चन आपको मिलेंगे जिनका आंसर आपको कोष्टक में देना है। यहाँ पे पूछा गया है निम्न पैटर्न में अगली संख्या होगी। यहाँ पे आपको दिया गया है 200, फिर 180, फिर 160, फिर 140। मतलब आप अगर इसको देखेंगे तो 20-20 कम हो रही है, तो लास्ट में क्या आ जाएगा, 20 कम करेंगे 140 में तो 120 आ जाएगा, तो 120 मेरा सही आंसर हो गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दिए गए चित्र में छायांकित भाग के भिन्न होगी, तो भिन्न हमको बतानी है। अब यहाँ पे देखिए दो भाग है, एक और दो, तो एक ऊपर का है, ठीक है, और एक दो टोटल है, तो दो में से एक भाग ऐसा है जो कि क्या है, छायांकित भाग है। तो यहाँ पे एक बटा दो किस में है, ये रहा, तो ये मेरा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए निम्नलिखित भिन्नों को पढ़कर आपको लिखना है, तो पढ़ना कैसे है और लिखना कैसे है, देखिए दो बटा तीन, दो बटा तीन आपको ऐसे लिख देना है। एक बटा सात, एक बटा सात आपको ऐसे लिखना है। एक सही एक बटा दो, एक सही एक बटा दो आपको ऐसे लिखना है। दो सही तीन बटा चार, दो सही तीन बटा चार आपको ऐसा लिखना है, ठीक है। इस प्रकार से आपको लिखना होगा। आगे देखिए रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। अब यहाँ पे जो रिक्त स्थान आपको दिख रहे हैं उनमें क्या है, आपको भाग दिए गए हैं, ठीक है, तो आपको यहाँ पे इनका भाग करके बताना है। पहला जो आपको दिया गया है उनचास में आपको सात का भाग देना है, तो सातों सातों उनचास होते हैं, तो ये मेरा आंसर सात आ जाएगा। दूसरे में देखिए 99 में आपको बराबर में दिया गया है नौ, तो नौ कब आएंगे, जब इसमें हम ग्यारह का भाग देंगे तो नौ आएंगे, ठीक है। 360 में पाँच का भाग देना है, जीरो ऐसे कैसे आ जाएगा मेरा, ठीक है, मतलब आ, मैंने दिया पाँच सात पैंतीस, एक आ गया और दो आ गया, तो बहत्तर मेरा आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे चार सौ पचास में किसका भाग देना है, पचास का भाग देना है, ठीक है। तो पचास का मैं इसमें भाग दूंगा, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, इस प्रकार से भी आप कर सकते हैं इसको, इस प्रकार से अगर आप करेंगे, ठीक है। तो पचास का भाग इसमें देना है, तो या तो आप पाँच को मल्टीप्लाई करके देख लो किसी से, या फिर आप भाग दे के देख लो, ठीक है। तो भाग दे के देखा तो मैंने कितना हो गया, पाँच नौ पैंतालीस, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, निम्न को आपको मिलान करना है। तो यहाँ पे मिलान करने के लिए देखिए आपको किस प्रकार से करना होगा, सवा किलो, तो दोस्तों सवा किलो क्या होता है, एक किलो और 250 ग्राम को सवा किलो बोलते हैं, तो ये हमारा सही आ गया। डेढ़ किलो, डेढ़ किलो क्या होगा, एक किलो और 500 ग्राम को डेढ़ किलो बोलेंगे, तो ये इसको मिलान खा जाएगा। पाव किलो, पाव का मतलब होता है 250 ग्राम, ये इससे मैच खा जाएगा। आधा किलो मतलब 250 ग्राम, तो ये इससे मैच खा जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से आपको करना है। अगला देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर छः जो आपको पूछा जा रहा है, एक दुकानदार ग्राहक को 15 किलो 200 ग्राम शक्कर, 5 किलोग्राम 100 ग्राम चावल और 2 किलोग्राम 250 ग्राम दाल देता है। बताओ ग्राहक कुल कितने वजन का सामान खरीदता है। तो यहाँ पे देखिए शक्कर पूछा गया है। सबसे पहले दुकानदार ग्राहक को 15 के जी दो सौ ग्राम शक्कर देता है, तो 15 के जी तो आपने यहाँ पे लिखा 15 के जी, ग्राम कितना है मेरा 200, तो मैंने 200 यहाँ पे लिख लिया। अब अगला दिया गया आपको चावल, तो चावल कितना है मेरा 5 किलो और 100 ग्राम। अगला है मेरा क्या, दाल, दाल कितनी है 2 किलो और 250 ग्राम, ठीक है। अब आपको इनको ऐड करना है। देखिए 200 ग्राम और 100 ग्राम 300 ग्राम, 300 और 250 कितने हो गए 550 ग्राम, तो 550 ग्राम तो आपने इधर लिख लिया, ठीक है। अब 15 और 5 20 और 2 22, तो 22 किलो 550 ग्राम है वो टोटल सामग्री मेरी बन जाती है, इतना वजन बन जाता है, तो ये मेरा सही आंसर है, ठीक है। तो चलिए साथियों अगला प्रश्न देख लेते हैं। यहाँ पे अगला प्रश्न में आपको पूछ रहा है कि लीटर को मिलीलीटर में बदलना है। देखिए एक जो लीटर होता है उसमें कितना मिलीलीटर होता है, कितना मिलीलीटर होता है ये आपको याद होना चाहिए, ये आपको याद करना है, ठीक है। जैसे कि एक लीटर में अगर मैं ग्राम की बात करूँ तो कितना होता है मेरा, हज़ार ग्राम होता है। एक लीटर को आपको होता है, आपको दूध देता है कोई भी, तो अपन उसको कई बार बोलते हैं ना एक किलो दूध दे दो, तो वो यही है। जो भी लिक्विड चीज़ें होती है उनको अपन लीटर में मापते हैं, ठीक है। तो कितना हो गया, हज़ार ग्राम हो गया। अब यहाँ पे आपको पूछा है मिलीलीटर, तो मिलीलीटर में आपको बताना है। तो यहाँ पे हम कर रहे थे सात नंबर का क्वेश्चन। तो यहाँ पे अभी अभी मैंने बताया कि एक जो लीटर होता है उसमें कितना होता है, हज़ार मिलीलीटर होते हैं, हज़ार ग्राम इसको अपन बोलते हैं। तो पाँच लीटर में कितने हो जाएंगे मेरे, पाँच हज़ार ग्राम, सॉरी मिलीलीटर। तेरह लीटर में कितने हो जाएंगे, एक में कितना होता है हज़ार, तो तेरह में कितने हो जाएंगे, तेरह हज़ार, ठीक है। इस प्रकार से आपको आंसर करना है।
अब यहाँ पे देखिए घड़ी को देखकर आपको समय बताना है। समय आप आराम से बता सकते हैं। अगर इस पहले वाली घड़ी की मैं बात करूँ तो पहले वाली घड़ी में आप देखेंगे कि यहाँ पे छः से आगे जा रही है, मतलब छः बज के कितनी मिनट हो रही है, छः बजकर पंद्रह मिनट मेरी हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे लिखना है छः बज के पंद्रह मिनट, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पे पाँच बज के चालीस मिनट, तो पाँच बज के चालीस मिनट इसमें हो रहा है। तीसरी वाली में देखूँगा नौ बज के और कितने हो रहे हैं, पाँच मिनट हो रहा है। तो इस प्रकार से आपको answer करना है। आगे देखिए यहाँ पे निम्न चित्रों की चित्र की चारों ओर की परिमाप है वो आपको ज्ञात करना है। यानी कि परिमाप है तो किसका परिमाप है भाई, त्रिभुज का, ठीक है। तो त्रिभुज का परिमाप कैसे ज्ञात करेंगे, त्रिभुज के परिमाप को ज्ञात करने का जो फॉर्मूला होता है वो होता है टू लंबाई प्लस चौड़ाई, ठीक है। या सॉरी ये तो आयत का होता है, हमें त्रिभुज का बताना है। तो त्रिभुज का परिमाप का देखिए त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुणा चौड़ाई। ऐसे ही हमें क्या करना है, इसका परिमाप है वो फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो परिमाप आप यहाँ पे करेंगे, इसके लिए मैं छोड़ रहा हूँ, ये आप करके कमेंट करेंगे, ठीक है। कमेंट आपको व्हाट्सअप कर देना है, ठीक है। यहाँ तो आपका कमेंट बंद रहेगा मेड फॉर किड्स कंटेंट की वजह से। तो कक्षा चार के लिए गणित का जो पेपर है वो किस प्रकार का रहेगा वो भी हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया है और साथ ही साथ सभी प्रश्नों को हमने हल भी कर लिया है। तो आप एक्सरसाइज कर लेना इस प्रकार से। बाकी मिलते हैं अगले पेपर के साथ जो हम हिंदी और पर्यावरण का देखने वाले हैं। तो कमेंट ज़रूर कर देना, आप कमेंट तो कर नहीं पाओगे, वैसे आप व्हाट्सअप वगैरह पे कर सकते हैं, ठीक है। धन्यवाद।